मेरा नाम आनन्दाचारे है मैं एक ब्राह्मन फैमिली से मैं अंडर वल्ड के लिए काम करता था 12 साल पहले मैंने 40 पास्तरों की सुपारी ली थी हाललुया मुझे किसी ने प्रभुईश्य मसी के बारे में बताया और कहा कि आप प्रभुईश्य मसी के पास आईए वो तुमें शांती देगा मैंने उसे डाटा मैंने कहा यह विदेशी धर्म है यह पैसा देते हैं लोगों को क्रिश्टन बनाते हैं दोस्त लोग आए 10-12 लोग चर्श के अंदर गए हम लोग हतियार लेकर बैठे हमने कहा यदि हमारे धर्म के बारे में कुछ बोलते हैं हम इने मारेंगे मेरे दोस्तों मुझको छोड़कर चले गए और मुझे कहा कि इस चर्श पर तू वाच रखना यह लोग जिस दिन हमारे मजब के बारे में बोलेंगे कि हम इसे तोड़ देंगे चर्श को आज का जो वीडियो है काईश वो है एक इनसान के बारे बें जिनकी लाइब बहुत जादा गलत चीजों में फसी रही थी जिन्होंने अपने मुह से बताया हम उनका भी वीडियो देखेंगे और वो हमें बताएंगे कि क्या वो रीजन्स जो अनके लाइब को खराब कर रही थी जो पास्टॉस ने 一 Park को खराब कर दिया ईया जो प्रीचिंगर तो पास्टॉस नुकिली को खराब कर दे ऐसस टेप इनको ले न पड़ागी हम सब उनके मुह से भी सुनेंगे अगर आप इस चैनल पे नहीं है अभी इस रड़ बटल को क्लिक करें और सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नेक्स्टेम जब भी वीडियो आए तो आपके मुबाइल तक पहुंच सके और आपको हमारा लेटिस्ट वीडियो हमेशा मिलता रहे मेरा मैं रहता हूँ यॉरप के बीच में और मैं इस चैनल के उपर पहले बना रहा था यहां की वीडियो बट कुछ मेरे दिमाग में चेंजिस हुए हैं और पिछले काफी दिनों से और खुदाने मेरे को कुछ काइड किया कि मैं परमेश्वर के बारे में आपको बता सकूँ त मैं एक छोटी सी बात यहां पर पोलना चाता हूँ गाईस इस चैनल का कोई बी ऐसा मॉटो नहीं है कि किसी भी धर्म को उपर करें और किसी भी जाती को नीचे करें हमारा ऐसा कोई एजंडा नहीं है मेरा एजेंडा इस चैनल के उपर ये है काईस के आज की डेट में इनसान के उपर बहुत सारी प्राव्लम्स चल रही है जैसे के करोनो वायरस आपको बता है बहुत सारे लोगों की जॉब्स चलेगी बहुत सारे लोग प्राव्लम्स के बीच में है मैं इन वीडियो के थुरू उनको एंस्पायर करना चाहता हूँ कि परमेश्वर से प्रातना करें, रियल परमेश्वर से प्रातना करें ताके खुद आपको रियल ब्लेसिंग्स दे सके अब कुछ बातों पे आप सब कोई यकीन नहीं करा सकते क्योंकि हर कोई इनसान, कोई धरम में, कोई रिलिजन में, कोई कस्टम में कही ना कही हम सब भसे में हैं पर जब हम किसी की बात को सुनते हैं, किसी की लाइप को देखते हैं कि उनकी जिदगी के बीच में क्या था और कैसे उन्हों अपने लाइप को चीज़ किया पर परमेश्वर की बातों में अगर आपके पास मोटिवेशन नहीं आ रहा अगर कहीं से भी आपका वो लैग है वो इस चैनल पर मैं पूरा करना चाहता हूं तो आज का जो वीडियो है गाइस वो है एक इनसान के बारे में जिनकी लाइफ बहुत सादा गलत चीजों में फसी हुए थी जिन्होंने अपने मूँ से बताया हम उनका भी वीडियो देखेंगे और वो हमें बताएंगे कि क्या वो रीजन्स थे और क्या वो बते थी 42 लोगो को और फिर मैं मैं आपको मिलता हूँ वीडियो के बात स्टेट ही हो जानाम आनदाचारे है मैं एक ब्रह्मन फैमली से प्रभी शुमसी के पास आया हूँ हाललुया बहुत असंबबात है प्रभी शुमसी को जानना हाललुया अज से बारा साल पहले मुझे किसी इसने शुमसी के बारे में बताया कि ये शुमसी सच्चा परमेश हो रहे हाललु मगर उसके कुछ साल पहले मैं एक गुनेगारी लाइन में था मैं अंडर वर्ड के लिए काम करता था मगर मैं परमेश्वर के नाम को धन्यवाद करता हूँ प्रभीश्य मसी कहता है मैंने तुझे तेरे माँ के गर्ब में चुन लिया था 12 साल पहले मैंने 40 पास्तरों की सुपारी ली थी मेरे साथ मेरे मित्रा हैं भाई पॉल वो भी बाई अंडर वर्ड के लिए काम करते थे उनका कुछ केस पेंडिंग है इसके लिए वो गवाई नहीं देते है ये श्यू मसी ने मेरा सारा केस पे निल कर दिया इसके लिए मैं दड़ कर गवाई देता हूँ क्योंकि मुझे किसी बात का डर नहीं है क्योंकि प्रभू इश्यू मसी ने मुझे सोतंतर किया 40 पास्तरों का जिस दिन मैंने सुपारी लिया मैंने सोचा कि मैं इनको मार कर मेरे धर्म का काम करूँगा अलालुया परणतु मुझे मालूम नहीं था मैं जिन्दा परमेश्यूर के हाथ में पढ़ गया हूँ जैसे पॉलूस जाकर लोगों को मारा करता था मसी लोगों को सताता था उस तरीके का मैं एक वेक्ति था मगर मैं परमेश्यूर के नाम को धनेवाद करता हूँ उस प्रभू ईश्यू मसी ने मेरे जीवन को बदल दिया एक हतियार पकड़ने वाला विक्ती आपके बीच में उस परमेश्वर के बारे में आपको बताने आया है जो नया जीवन देता है जो हम सबसे प्यार करता है वो किसी धरम की स्तापन करने इस दुनिया में नहीं आया आप ठीक तरी कैसे बाइबल पढ़ लो यहुना तीन सोला के अंदर मेरा परमेश्वर कहता है संसार ने जगत परमेश्वर ने संसार से ऐसी महबत की कि उसने अपना एकलोता बेटा प्रभीश्व मसी दे दिया ताकि जो कोई केवल क्रिश्वर नहीं मेरे भाई ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नाश नहो परंत वननकाल का जीवन पाए हललुया सर मेरे मैं जब गुनेगारी लाइन में था मुझे फोन आते थे इसको आज मारना है इसको उठाना है इसको दमकी देना है मेरे इतने लंबे बाल थे सर चोटी दाड़ी होती थी हतियार होता था आट-ाट लड़के साथ में रहते थे मैं समझता था मेरे जैसा तुरुम खान कोई नहीं है मगर मुझे मालूम नहीं था प्रभी शुमसी सब कबाब है हाललुया मैंने बताया मेरा नाम आनंद आचारे है मैं एक ब्रामन फैमिली से हूँ मुझे तीन बच्चे हैं दो बेटिया हैं एक बेटा है और एक की पत्नी है हाललुया मेरी बेटी को डॉक्टर ने जवाब दे दिया था वो नहीं बचे की करके मुझे किसी ने प्रभी शुमसी के बारे में बताया और कहा कि आप प्रभी शुमसी के पास आईए वो तुम्हें शांती देगा मैंने उसे डाटा मैंने कहा ये विदेशी धर्म है ये पैसा देते हैं लोगों को क्रिश्टन बनाते है उस भाई ने मुझे कहा भाई ऐसा कुछ नहीं है आप आईए एक बार आप वहाँ पर आईए और प्रातना कीजिए आपको परमेशर बताएगा कि वो को होने मैंने आट दस दिन उस भाई को टाला क्योंकि साथ बज़े का समय होता था चर जाने का और भाई मुझे साथ बज़े कॉल करते थे आज ओ तो मेरा पीने का टाइम होता था दोस्तों के साथ बैठना मगर मैं परमेशर के नाम को धनेवाद देता हूँ आज बारा साल हो गए मैंने कभी दारू को हाथ नहीं लगा है मैं चरस गांजा पीता तुला के अंदर क्या तुम नहीं जानते ये परमेशर का मंदिर है हाललोया इसे जो कोई नाश करेगा परमेशर का आत्मा उसे नाश करेगा क्योंकि परमेशर का मंदिर तुम हो और वो पवित्र है इस बात को मैंने सीखा समझा मैं परमेशर के नाम को धनेवाद देता हूँ सर बारा साल हो गया है मेरे मूँ से गाली नहीं निकलिए बारा साल हो गया मैंने किसी को धमकी नहीं दिया है दमकी देता हूँ मगर शैतान को येश्यू के नाम से देता हूँ क्योंकि मेरा परमेश्य और जिन्दा परमेश्य हो रहे ये जैसे ही मेरे बेटी को जवाब दिया डॉक्टर ने मैं सत्संग में गया मेरे भाई ने आठ दस बर मुझे कॉल किया मेरे भाई नाराइन उसे ठीक तरीके से बात करने नहीं आता है उस भाई ने मुझे प्रभू के बारे में बताया बोला या प्रभी शुमसी किसी धरम को बनाने नहीं आए भाई आप एक बार आके देखिए मैं गया वहाँ पर जाने के बाद मैंने सारे सिंदियों को देखा जो प्रभू की महिमा कर रहे है मेरा दिमा खराब हो गया मैंने बुला आर इतने सिंदी लोग इसाही बन गए हाललुया सर जिस दिन मैंने इस बात को जाना क्योंकि सिंदी वेक्ती सौ रुपे का मटका खरीता है ना उसको ठोक के चेक कर दा है सिंदी कभी किस पर ऐसे विश्वास नहीं करेगा मैंने बुला रही ऐसे कैसे सिंदी लोग इसुमसी की भक्ती कर रहे मैंने पहली बार देखा जब मुझे इस देखकर मैं हैरान हो गया मेरे दोस्तों को मैंने फोन किया यार मेरे कुछ दोस्त लोग आए हम लोग 10-12 लोग चर्स के हंदर गए हम लोग हतियार लेकर बैठे हमने कहा यदि यह हमारे धरम के बारे में कुछ भोलते हैं हम इने मारेंगे हालेलोय content मगर मुझे मालम नहीं था मैं किस परमेशय उसे डिलिंग कर रहा हूँ वो जिन्दा है वो हमसे प्यार करता है आज भी यदि कोई बिरोधी इस बात को सुन रहा है तो मैं उसे बताना चाहता हूँ मेरे भाई परमेशय और प्रभूईशय मसीत उसे बहुत प्यार करता है वो तेरे जात और धर्म को बदलने नहीं वो तेरे जिन्दगी को बदलने आया सर उस दिन मैं चर्श में गया चर्श में एक वचन चला मेरे दोस्तों मुझे को छोड़कर चले गया और मुझे कहा कि इस चर्श पर तू वाच रखना ये लोग जिस दिन हमारे मजब के बारे में बोलेंगे हम इसे तोड़ देंगे चर्श को हाललुया मगर मैं परमेश्वर के नाम को धनेवाद करता हूँ उस दिन वचन चला परमेश्वर प्रभीश मसी कहता है मेरे छेले मुझे से बढ़कर काम करेंगे यदि वो बीमारों पर हात रखेंगे बीमार स्वस्त हो जाएंगे मैंने इस वचन को लिया घर पर गया मेरी बेटी के चाती पर हात रखा मैंने बोला प्रभीश मसी अगर आप जिन्दा है मेरी बच्ची को बचाईए मैं मेरा जीवन आपको दे दूगा मेरी बेटी दुसरे दिन उठी वो उल्टी करती थी कुछ भी खाती थी उल्टी करती थी मेरी पत्नी ने उसको बिस्किट खिलाया दुसरे दिन दाल चावल खिलाया उसने खा लिया ऐसा करते करते तीन दिन के बाद मेरी पत्नी ने मुझे बताया, ये जो कुछ भी खा रही है, उल्टी नहीं कर रही है। सदनली मुझे याद आया, मैंने प्रभी इश्यु मसी से प्रात्ना के दी। मैंने इश्यु मसी को गाली दिया। मैंने इश्य मसी के लोगों को मा रहा मगर वो परमेशुर मुझसे प्यार करता था उसका प्रेम अनुखा है मैं परमेशुर के नाम को धनिवाद देता हूँ चर्श आपको उकसाइड करना चाहता हूँ आज शोलापूर के अंदर मेरे जैसे आनन्द घूम रहे हैं मेरे जैसे मेरा नाम आनन्द है मगर मुझे गुनेगारी लाइन में मुन्ना कहा जाता था मेरे जैसे बहुत सारे मुन्ना इस शहर के अंदर घूम रहे हैं चर्श आपको जाना है क्योंकि मेरे प्रभीश मसी ने क्रूस पर सारी लड़ाई जीत ली है केवल आपको जाकर खड़े होना है और उसे कहना है कि येश्यू तुस से बहुत प्यार करता है हाललुया समय आच चुका है क्योंकि मेरा प्रभीश मसी आने वाला है 15 साल पहले में बोलता था यार येश्यू मसी में जाने से पैसा मिलता है हाललुया येश्यू मसी में जाने से कितना बोलता है एक लाग दो लाग हाललुया जैसे मैं प्रभू में आया मेरा जीवन प्रभू ने बदल दिया मेरे घर में बलेसिंग आना स्टार्ट हो गई है आज तक पैसे मेरे बश्ते है में बच्चों के लिए मेरे लिए गुटका तंबाकु नहीं लेकर जाता हूँ मेरे बच्चों के लिए मैं काजू बादाम लेकर जाता हूँ हाललुया सर उस बात को आप ध्यान रखना कि प्रभु ईश्य मसी किसी का धरम बदलने नहीं आया वो मनुश्यों को परमेश्वर्च से मिलाने इस दुनिया में आया है हाललुया हमारा भारत देश बहुत अच्छा देश है बहुत अच्छे लोग रहते हैं यहां पर उन लोगों को सत्य जानने की जरूरत है चर्च सत्य आपके पास है भारत देश सत्य को ढूंड रहा है मेरे भाई मेरे बेन आपको जाकर बताना है कि येशु मसी सत्य है हाललुया वो सचाई जब जान जाएंगे वो मसी के दीवانे हो जाएंगे जिस हमारे भाई याज़े छवान मसी के दीवانे है उनको क्या जरूरत है मुंबई से यहां आकर प्रोग्राम करने की Alleluia मैं परमेश्वर के नाम को धनेवाद देता हूँ आप लोग अपना कीमती समय लेकर प्रभू के भवन में आये हैं Alleluia मेरे माबाप मुझे छोड़ कर चले गए आज मैं परमेश्वर के नाम को धनेवाद करता हूँ प्रभू ने मुझे इतने माबाप दिये Praise God इतने भाई बेन मुझे दिये Praise God Alleluia परमेश्वर महान है प्रतब सिसर उसकी करूना सदा की है क्योंकि वो सदा का जीवित भला परमेश्वर है So guys, कैसा लगा आपको कितना ही inspiring video है कितना ही inspiring है कैसे इनोंने अपनी लाइफ को change किया कैसे आप believe करके देखेगे एक इनसान का mindset कैसा था और कैसे उनोंको उनका mindset खोदाने बतला कैसे उनकी लाइफ के बीच में ये changes है इसी तरह guys, हम सब की लाइफ में कुछ ना कुछ है बट हम कहीं अठके हुए है हमें परमेश्वर तो ब्लेस करना चाता है हमें परमेश्वर बहतायच से ब्लेस करना चाता है पर हम कहीं ना कहीं अठके हुए है हम उस से जोड़ नहीं सकते क्योंकि हम आमने एक बहुत बड़ी दिवारे खीच रखी है रिलीजिन की दिवार है, कस्टम की दिवार है, ट्रिडिशन की दिवार है बहुत सारे ऐसे स्टुपिड थिंग्स हैं जो आपकी लाइफ के बीच में होते हैं करके हम खुदा से कनेक्ट नहीं हो पते हैं जब आप परमेशों से कनेक्ट हो गाएंगे वो आपसे बात करेगा क्योंकि हम जिन्दा है, हमारा खुदा जिन्दा है परमेशों रियालिटी में आपसे बात करेगा आपको बताएगा क्या प्रावब्रम्स क्या हैं ये वीडियो उन बात के सबूत हैं कि खुदा ने किसी की जिदगी में कैसे भी काले करा एक और चीज यहां पर देखी जाती है हम सब की जिदगी में जब भी कभी खुदा काम करेगा हम इस गवाई लेके आएंगे क्योंकि वो religion तक फसे हैं वो एक religion को देख रहे हैं और लोग चंग्याई को देख रहे हैं लोग शिफा को देख रहे हैं टेस्टमनी को देख रहे हैं ये चीज आपकी life को रोग के रखती कि परमिशर आपको bless ना कर सके हैं आप prayer करेंगे आप खुदा में जुड़ेंगे आपको problem से निकालेगा अब हम बहुत सारी चीजों में फसे में इस करके हमारे पास वो बाते नहीं आती तो guys ये चीजों को सीखें तो आप ये जब वीडियो को देखते हैं आप इन वीडियोस में से बहुत कुछ सीख सकते हैं इन वीडियोस को देखें शेयर करें खुदा सायद से प्यार करते हैं तो guys इस वीडियो को यहीं पर खतम करते हैं और मैं आपको मिलता हूं नेक्स वीडियो में God bless you all पर मेशर आप से बहुत प्यार करते हैं कभी मत भूलना ये बात और खुदा में बढ़ते जाएं सारा इज़त सारी जलाल सारी महिमाद एके हम अपने वीडियो को खतम करते हैं और आपको मिलते नेक्स वीडियो में God bless you all Shalom Bye Bye